Hello guys, my name is Manoj Kumar, welcome back to Meri Maruti Meri Pahchan. दोस्तों, आज की वीडियो में हम लाए हैं आपके लिए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर जो कि सीटी एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों, पहला क्वेश्चन है, मोनोकॉक चेचिस का निर्माण का क्या लाभ है? तो दोस्तों, इससे इंजन, गाड़ी के जो इंजन है उसकी दक्षता बढ़ जाती है या उसका माइलेज बढ़ जाता है, क्योंकि इससे गाड़ी का वेट कम होता है। अगर हम चेचिस यूज करेंगे तो गाड़ी का वेट ज़्यादा होगा और गाड़ी का माइलेज या एफिशिएंसी इंजन की वो कम हो जाएगी। ठीक है, तो फाइव एस से आप क्या समझते हैं? फाइव एस से आप क्या समझते हैं? ये कार्यस्थल को साफ सुथरा और व्यवस्थित बनाए रखने की प्रक्रिया को मानकीकृत करने में मदद करता है। दोस्तों, थर्ड क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शब्द सात प्रकार के अपशिष्ट को संदर्भित करता है? तो दोस्तों, ये है मूडा। क्या है? मूडा। मूडा सात प्रकार के अपशिष्ट होते हैं, यानी कि सात प्रकार के वेस्टेज होते हैं, और जैसे टिम्बुड, ठीक है, excess transportation, excess inventory, excess machining, ठीक है, wastage, excess operation, excess opera, excess processing, okay, and defect. इस तरीके से सात डिफेक्ट होते हैं। ठीक है, तो मुदा सात प्रकार के अपशिष्ट को संदर्भित करता है, एक्सप्लेन करता है। किस जापानी अवधारणा का अर्थ बेहतर के लिए परिवर्तन होता है? तो दोस्तों, काइजन को हम बोलते हैं चेंज फॉर गुड या फिर बेहतर के बेहतर के लिए परिवर्तन। कौन सी जापानी अवधारणा गलती निवारण को इंगित करती है? गलती निवारण को इंगित करती है जापानी अवधारणा, वो है पोकायोके, यानी कि फूल प्रूफिंग सिस्टम। गलती से भी गलती ना हो, इसको बचाने के लिए हम पोकायोके सिस्टम का यूज करते हैं। गुड इवनिंग मिस्टर शर्मा, इस वाक्य में अभिवादन के किस रूप का उपयोग किया गया है? तो ये क्या है? औपचारिक अभिवादन है, यानी कि फॉर्मल ग्रीटिंग है। ठीक है, गुड इवनिंग मिस्टर शर्मा, इस वाक्य में अभिवादन के किस रूप का उपयोग किया गया है? ठीक है, मिस्टर शर्मा लगा रहे हैं, ठीक है, गुड इवनिंग लगा रहे हैं, तो ये क्या है? फॉर्मल वे है। क्या है? फॉर्मल वे फॉर ग्रीटिंग या अभिवादन का फॉर्मल वे, औपचारिक अभिवादन। सात खतरों से आप क्या समझते हैं?
सॉरी सेवेंथ क्वेश्चन है, खतरों से आप क्या समझते हैं? ऐसी कोई भी स्थिति जो आपको चोट पहुंचा सकती है या आपको बीमार कर सकती है, वो क्या होती है? खतरा होता है। क्या होता है? खतरा। संस्कार संकरा स्थानों यानी कि कन्फाइंड प्लेस से आप क्या समझते हैं? तो कन्फाइंड प्लेस क्या होते हैं? जो कि छोटी छोटी जगह होती है, संकरे स्थान होते हैं, यानी कि चीजों से घिरी हुई जगह जहां पर काम करने के लिए बहुत ही छोटा, बहुत ही कम स्थान होता है। ठीक है, तो ऐसे स्थानों को क्या बोलते हैं? कन्फाइंड प्लेस या संकरा स्थान। ऐसे स्थान जहां पर सीमित क्षेत्र, सीमित प्रवेश और सीमित निकास होता है, संकरा स्थान या कन्फाइंड प्लेस बोलते हैं। ठीक है, नियोजित अवकाश लेने का उचित तरीका क्या है? पहले सूचित करें और छुट्टी का फॉर्म भरें, तभी छुट्टी लें। ठीक है, वाहन के सबसे निचले बिंदु और जमीन के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? जैसे गाड़ी का हिस्सा है, जो गाड़ी की बॉडी है, गाड़ी की बॉडी जो नीचे दी एंड है, सबसे निचला वाला पॉइंट है गाड़ी का, उस उससे हम अगर नीचे जमीन के बीच तक की दूरी नापें, ठीक है, तो उस दूरी को हम क्या बोलते हैं? ग्राउंड क्लियरेंस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Ground clearance. स्पार्क प्लग का क्या कार्य है? स्पार्क प्लग पेट्रोल इंजन में यूज होता है और ये ईंधन के मिश्रण को प्रज्वलित करता है, यानी कि उसमें विस्फोट कराने का काम करता है, उसमें आग लगाने का काम करता है। इससे ही पावर स्ट्रोक होता है। ठीक है, चर्बो टर्बोचार्जर के लिए शक्ति स्रोत है निकास गैसें। ठीक है, जो एग्जॉस्ट गैसें होती हैं उसी से ही हमारा टर्बो सिस्टम चलता है। ठीक है, उसी से ही टरबाइन चलता है और उसी से ही गाड़ी को, गाड़ी की चार्जिंग अधिक होती है और उससे थोड़ा फोर्स और ज्यादा मिलती है गाड़ी को पावर। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रणाली डिफरेंशियल से युक्त है? तो डिफरेंशियल एक ट्रांसमिशन टाइप प्रणाली है जो कि स्टार्टिंग से ही यूज होती है। तो ट्रांस ट्रांसमिशन सिस्टम में क्या डिफरेंशियल को यूज किया जाता है, तो इसका ऑप्शन क्या है? Transmission system. किस प्रकार के ट्रांसमिशन की मरम्मत करना आसान है और अच्छा माइलेज देता है? ठीक है, तो मैनुअल ट्रांसमिशन की मरम्मत करना यानी कि उसकी सर्विस करना आसान है rather than automatic transmission. Okay, तो मैनुअल ट्रांसमिशन की जो सर्विसिंग है वो भी आसानी से हो जाती है और ये माइलेज भी अच्छा निकालता है। ठीक है, मैनुअल ट्रांसमिशन।
और ऑल्टो बनाने के लिए किस प्रकार के चेचिस का प्रयोग किया जाता है? तो भाई ऑल्टो या कोई भी गाड़ी जो Maruti में बनती है, ठीक है, आज के टाइम पे उन सबको मोनोकॉक टाइप में ही बनाया जाता है, ठीक है। तो ऑल्टो बनाने के लिए किस प्रकार के चेसिस का यूज होता है? मोनोकॉक। स्टीयरिंग सिस्टम में कौन से गियर का उपयोग किया जाता है? तो स्टीयरिंग सिस्टम जो है उसमें रैक एंड पिनियन गियर का यूज किया जाता है। डिस्क ब्रेक आमतौर पर सामने के पहियों में उपयोग किए जाते हैं, क्यों उपयोग किए जाते हैं? ठीक है, तो डिस्क ब्रेक को सामने के पहियों में ही यानी कि फ्रंट व्हील में ही क्यों यूज किया जाता है? इसका कारण ये है, इंजन के वजन के कारण सामने अधिक ब्रेकिंग पावर की आवश्यकता होती है, क्योंकि इंजन आगे होता है तो वहां पर गाड़ी को ब्रेक लगाने के लिए अधिक ब्रेक फोर्स चाहिए, इसलिए हम डिस्क ब्रेक फ्रंट व्हील में ही यूज करते हैं। सीट बेल्ट किस प्रकार का प्रणाली का हिस्सा है? सीट बेल्ट किस प्रकार की प्रणाली का हिस्सा है? Transmission type. सीट बेल्ट किस प्रकार की सेफ्टी सिस्टम में आती है? तो फ्रेंड्स ये आती है पैसिव सेफ्टी सिस्टम। पैसिव मतलब नो रिस्क, ठीक है, तो इससे क्या होता है, रिस्क कम हो जाता है, इसलिए ये पैसिव सेफ्टी सिस्टम में आती है। क्या? Safety belt. किस शोरूम में Maruti की प्रीमियम कारें मिलती हैं? तो दोस्तों प्रीमियम कारें जो Maruti आ, कार्स बेचती है उसमें कुछ प्रीमियम कारें हैं वो हमारी नेक्सा में बेची जाती हैं। ब्रांड न्यू अर्टिगा को किस डीलरशिप नेटवर्क के तहत बेचा जा सकता है? ये हमारी जो अर्टिगा है उसको एरिना वाले शोरूम में बेचते हैं, ठीक है। सियाज किस श्रेणी में आती है? सियाज आती है वही सेडान श्रेणी में। समान उद्देश्यों या लक्ष्यों के लिए काम करने वाले लोगों के समूह को कहते हैं, उसको बोलते हैं टीम। क्या बोलते हैं? टीम। इनमें से कौन सा सुनने की प्रक्रिया का पहला चरण है? ठीक है, अगर आपको ध्यान से कोई बात सुननी है तो पहले अपनी बात बंद करें। तत्काल जीवन बचाने की प्रक्रिया कौन सी है? तो वो है प्राथमिक चिकित्सा। प्रेस शॉप में किस प्रकार का ऑपरेशन नहीं किया जाता है? ठीक है, तो आपको ध्यान में रखना है ड्रिलिंग, टेपिंग, मिलिंग। ठीक है, इस तरीके की कोई भी प्रोसेस होती है तो वो प्रेस शॉप में नहीं होती है और ये सारी प्रोसेस मशीन शॉप की है। ठीक है, तो इनको प्रेस शॉप में नहीं किया जाता है। ढलाई के दौरान मेटल की किस अवस्था को गुहा में डाला जाता है? गुहा मतलब डाई में। ठीक है, तो मेटल को जब डाई में डालेंगे और ढलाई करेंगे, कास्ट करेंगे मेटल को, तो क्या करेंगे हम मेटल को पहले पिघला के और फिर डाई में डालते हैं, ठीक है, यानी कि वो लिक्विड फॉर्म में होता है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा लिक्विड। किस उपकरण का उपयोग मानक आकार के नट तथा बोल्ट को कसने तथा ढीला करने के लिए किया जाता है? स्पैनर, ठीक है। कोई भी आकार का, जैसे बाईस तेईस की चाबी होती है, twelve M M, thirteen M M, twenty M M, ठीक है। तो अगर ट्वेंटी एम एम का है बोल्ट तो चाबी क्या ट्वेंटी वन एम एम की लगेगी, इस तरीके से एक एम एम का डिफरेंस में चाबी लग जाती है, ठीक है, या स्पैनर लगता है, ठीक है। कौन सा फास्टनर सामान्य थ्रेडेड फास्टनरी का प्रकार नहीं है? ठीक है, थ्रेडेड बोल दिया इसने, थ्रेडेड मतलब चूड़ियां, तो चूड़ियां नहीं हो जिसमें और फास्टनर भी हो, तो ऐसा कौन सा फास्टनर है? वो है कील। उसमें चूड़ियां नहीं होती बट वो फास्टनर है, वो तुरंत किसी दो चीजों को जोड़ने के काम आता है, ठीक है। फाइव एस के पांच चरण कौन कौन से हैं? छटाई करना, व्यवस्थित करना, सफाई और जांच और मानकीकरण करना, फिर लास्ट में क्या है? बनाए रखना, ठीक है, यानी कि सेल्फ डिसिप्लिन, ठीक है। तो ये फाइव एस के पांच चरण हैं। असेंबली लाइन में कौन सा प्रोसेस फ्लो सही है? ठीक है, असेंबली लाइन में क्या होता है, जब गाड़ी एंटर करती है तो सबसे पहले ट्रिम लाइन पे जाती है, फिर चेसी पे जाएगी, उसके बाद फाइनल पे जाएगी, ठीक है। तो ये इसका सही क्रम है। अगर कभी फाइनल या बीच में चेसी और लास्ट में ट्रिम दे देता है इस तरीके से, तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। किस प्रकार के जोड़ में उच्च संरक्षण प्रतिरोध होता है? तो उच्च संक्षारण प्रतिरोध होता है, ठीक है। तो सबसे ज्यादा कौन से जोड़ में आ, जंग लगने से बचाया जा सकता है? ठीक है, तो वेल्डिंग जोड़ जो होता है उसको जंग लगने से काफी हद तक बचाया जा सकता है, ठीक है। स्पॉट वेल्डिंग में प्रयुक्त इलेक्ट्रोड बनाने के लिए किस धातु का उपयोग किया जाता है? तो ये होता है जो इलेक्ट्रोड होते हैं वेल्डिंग गन के, स्पॉट वेल्डिंग गन के जो इलेक्ट्रोड होते हैं वो एल्युमिनियम और तांबे से बनाए जाते हैं। इंजन के कौन से स्ट्रोक से गाड़ी को शक्ति मिलती है? ठीक है, तो इसमें चार स्ट्रोक होते हैं, सक्शन, कंबशन, पावर और एग्जॉस्ट, ठीक है। तो थर्ड वाला जो स्ट्रोक होता है उससे क्या होता है?
गाड़ी को पावर मिलती है, ठीक है, पावर स्ट्रोक। तो इसमें थोड़ा सा गलत हो गया है, चौथे स्ट्रोक से लिखा है हमने, इसको थर्ड स्ट्रोक लिखना है, ठीक है। थर्ड स्ट्रोक यानी कि तीसरे स्ट्रोक जिसको पावर स्ट्रोक कहा जाता है, उससे गाड़ी को शक्ति मिलती है। पढ़ने का मुख्य उद्देश्य क्या है? पढ़ने का मुख्य उद्देश्य हमेशा होता है नई जानकारियां प्राप्त करना, ठीक है। Lockout and tag out यानी कि लोटो प्रक्रिया का क्या उद्देश्य है? चोट से बचने के लिए हानिकारक ऊर्जा स्रोतों को सुरक्षित करना, ठीक है। जो कि किसी भी चीज का, किसी भी मशीन का अपने आप चलने का खतरा हो तो वहां पर हम क्या करते हैं, लॉग आउट और टैग आउट करते हैं, यानी कि उसके स्विच पे हम एक टैग लगा देते हैं और एक लॉक लगा देते हैं, जिससे कि कोई भी उस स्विच को ऑन ना कर पाए, जिससे कि वो मशीन अपने आप चालू हो जाए और किसी को चोट लग जाए, ठीक है। तो उस चोट से बचने के लिए हम उन स्रोतों को, ऊर्जा स्रोतों को क्या करते हैं, लॉग आउट कर देते हैं और उस पर टैग लगा देते हैं, ठीक है। ऑटोमोबाइल क्या है? तो ऑटोमोबाइल ईंधन की खपत करके रोड पर चलने वाली मशीन को क्या कहते हैं, ऑटोमोबाइल कहते हैं। स्टील पाइप किस वेल्डिंग मेथड से बनाया जाता है? स्टील पाइप को अगर हम दो स्टील पाइप को वेल्ड करते हैं, उनको वेल्ड करना है हमें, तो हम क्या करेंगे, आर्क वेल्डिंग का मैक्सिमम यूज करते हैं स्टील वेल्डिंग बनाने में, स्टील वेल्डिंग के और स्टील पाइप के वेल्ड करने, स्टील पाइप को वेल्ड करने में। यदि आप ड्यूटी जा रहे हैं और रास्ते में आप किसी का एक्सीडेंट देखते हैं और उसको चोट लगी, लगी है, तो आप क्या करेंगे, पहले एम्बुलेंस बुलाएंगे और उसे फर्स्ट एड देने की कोशिश करेंगे एवं अपने सुपरवाइजर को सूचित कर देंगे कि आज है, आज मैं थोड़ा लेट हूँ, रास्ते में एक्सीडेंट हो गया था, तो इनको हमने एम्बुलेंस में हॉस्पिटल भेज दिया है या छोड़ने जा रहा हूं। इस तरीके से आप उनको सूचना दे सकते हैं। कंपनी परिसर में अगर गैंगवे पर ऑयल बिखरा हुआ है तो आप क्या करेंगे? अगर ऑयल बिखरा हुआ है, आप ऐसे ही छोड़ दोगे तो कोई भी आके उस पर गिर सकता है, उसमें फिसल सकता है, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सुपरवाइजर को तुरंत सूचित करेंगे और इसे क्या करेंगे, साफ करवाएंगे, ठीक है। अगर सुपरवाइजर बोलता है कि आप ही कर लो, तो जैसे भी हो सकता है उसमें पुरानी धोती ला करके जितना हो सकता है हम उसको क्लीन करवा देंगे और वहां पर एक क्या कर देंगे, जब तक वो बिल्कुल क्लीन ना हो जाए एक बैरिकेडिंग कर देंगे कि यहाँ से कोई ना निकले, ठीक है। तो ये आज की इस वीडियो में हमारे पास 40 क्वेश्चंस थी, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो हमारी रहेगी जो कि, अ, मैथ के क्वेश्चन जो एग्जाम में आते हैं, ठीक है। तो उन क्वेश्चंस को हम सॉल्व करेंगे और प्रिपेयर करेंगे एग्जाम के लिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, ciao, जय हिंद, टेक केयर।